हे गाईज आज हम बनेंगे पिंटक्स और कटवर के साथ ब्यूटिफुल सा यह ट्राउजर का डिजाइन तो हमने डबल फॉल्ड करकर पेस्टिक को रखा है 6 इंच मेंने इसकी चोड़ाई को रखा है और लंबाई इसकी हमने 9 इंच रखी है इस तरह से हम ट्राइंगल की शेफ में एक मार्किंग करेंगे चलिए इसका मेजरमेट भी मैं आपको बताती हूँ 8 इंच हम इसकी लंबाई रखेंगे और नीचे की तरफ हम ट्राइंगल की शेफ में एक सीधी मार्किंग कर लेंगे कटवर की हैप से हम यहाँ पर गोलाई की मार्किंग करेंगे जो मैंने एक कार्डबोर लेकर ओलेडी बना के रखा था उपर की साइड सेंटर से हम लेते हुए हमें इस तरह से पहले एक मार्किंग गोलाई में कर लेनी है इसके बाद step by step एक ही measurement के according नीचे तक हम marking कर लेंगे तो guys आज का design बहुती beautiful बनेगा जिसे beginners बहुती easily बना सकती है तो बिन स्किप किये वीडियो को end तक देखें एक इंच का extra margin रखते हुए इसकी हम cutting कर लेंगे cutting करने की बाद fabric के साथ भी मैंने इसको already चिपका कर attach कर लिया था guys अब हम अपने trouser के front side में इस fabric को रखेंगे कटवर के side side में दोनों तरफ हम सिलाई लगा लेंगे extra fabric को हम सिलाई लगा कर कट करेंगे कटवर की corner में और गोलाई में हलके हलके से cut लगाएंगे तक कि guys जब हम इसे बाहर की side fold करें यह हैं बहुती finishing के साथ easily हो पाएं दोनों side इसी तरह से हम कट लगाएंगे और इस तरह से इसे बाहर की तरह fold करेंगे fold कर लिया है हमने fabric को back side और यहाँ पर तुरपाई भी लगा ली है आप भी ऐसे ही already तुरपाई लगा ले अब हम pintax का design बनाएंगे इसके लिए मैंने fabric लिया है white color का और back side में paste stick भी लगा ली है fabric हमने double fold किया है तो आठींच इसकी चोड़ाई होगी और साड़े आठींच इसकी लंबाई center को हम इसके अच्छे से highlight कर लेंगे दोनों side center में कम से कम हम poninch का extra margin छोड़ने के बाद ही pintax बनाना start करेंगे poninch का margin center से हम एक side ऐसे छोड़ेंगे और यहाँ पर हम बारी किनारी पर pintax बनाएंगे pintax बनाने के लिए guys मैंने trouser की according यानि उसकी color की according ही धागा मैंने उपर की side machine में चड़ाया हुआ है इससे हमारी pintax काफी highlight होगी और देखने में एक सी भी लगेगी एक centimeter की gap से हम फिर से इसी तरह से pintax बनाते जाएंगे एक side भी हमने ऐसे ही pintax को बनाया है दूसरी side भी guys हम इसी तरह से pintax को एक एक centimeter का gap छोड़ते हुए बना लेंगे अब इस fabric के center में हम dory को attach करेंगे जो मैंने already बना कर रखी थी डेडी इंच की लंबाई हमने dory के रखी है और dory को हम इस तरह से fold करेंगे जहां पर हमने सीधी center की marking की थी उसके just उपर इसी तरह से हम dory को रखते हुए सिलाई लगाएंगे दोनों dory के बीच का gap कम से कम एक centimeter का रखेंगे और जितनी भी आप यहाँ पर dory attach करना चाहें उसके according कर ले extra dory को हम इस तरह से guys cut कर लेंगे अब fabric को इस तरह से fold करेंगे और सिलाई के just side में हम इस तरह से फिर से सिलाई लगाएंगे और dory हमारी इसी fabric के साथ invisible shape में आएगी dory का look कुछ ऐसे आ जाएगा impulse के साथ हम इसे थोड़ा सा और attractive बनाएंगे dory के center में impulse को हम attach करेंगे साथ साथ guys हम थोड़ा थोड़ा dory को भी sweet के साथ लेके जाएंगे ताकि हमारी dory भी इधर उधर ना जाए अच्छे से वे भी attach हो जाए और इसी तरह से हम step by step इन सभी dory के center में pulse को लगा लेंगे अब हमने इसके साथ front side में रखते हुए एक और fabric guys attach करना है जिस side को हम नीचे की तरफ रखेंगे वहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे अब इस fabric को हम बाहर की तरफ इस तरह से fold करते हुए pin up कर लेंगे अब extra fabric हमने अपने cut work के measurement के according कट कर लिया है back side से fabric हमारा ऐसा आएगा अब इस design को guys हम cut work के साथ attach करेंगे यानि अपने trouser वाले fabric के center में इस तरह से इस fabric को रखेंगे जो fabric हमने trouser का side में extra निकाला है एक इंच का उसे भी हम अंदर की तरह fold करकर तुरपाई कर लेंगे और यहाँ पास जिलाई लगा लेंगे cut work के side side में और finally cut work and pin tucks के साथ हमारा यह beautiful सा design ready हो गया है तो guys आपको यह design कैसा लगा जल्दी से comments box में अपने comments हमें भेजे साथ ही वीडियो को like and share करना तो बिल्कुल ना भूले